हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका एग्ज़ाम क्रैकर यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जो हमने आपसे वादा किया था कि हम जो है वो आज से जो है एक HP GK CRASH COURSE जो थर्टी डेज़ का हमारी लेक्चर सीरीज़ आने वाली थी, तो इसका फर्स्ट डे आज है। तो इसमें हम जो है वो बात करेंगे सबसे पहले हिमाचल प्रदेश भौगोलिक परिचय। तो अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश जो है उसकी स्थिति वो ज़िलों के बारे में, तो अगर सबसे पहले हम बात करें हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल शब्द का अर्थ है, हिम का अर्थ है तो बर्फ़ और आंचल का अर्थ है चादर। उसके बाद अगर इसको हम जो है पूरे शब्द को एक निचोड़ें तो इस शब्द का निचोड़ बनता है बर्फ़ की चादर में पर्वत का टुकड़ा। तो अगर आपने अभी तक हिमाचल प्रदेश का मैप नहीं देखा है तो ये देखिए, इस प्रकार से जो है ये मैंने अपने हाथों से जो है वो एक नोट तैयार किया है एचपी मैप का, तो आप इसे देख सकते हैं। अगर किसी भाई को ये पता नहीं है कि कौन सा ज़िला जो है वो किस रेंज में पड़ता है, तो इसको भी हम जो है वो डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो है आप ज़िलों के बारे में जान लीजिए। तो अगर हम इस मैप के जो है वो मैपिंग सिस्टम से देखें तो इस साइड जो है वो पूर्व आता है, इस साइड पश्चिम और इस साइड उत्तर है और इस साइड दक्षिण है। ओके, जो ये साइड है इस साइड दक्षिण है। अगर हम बात करें कि सबसे पहले वो जो पूर्व है, तो पूर्व में हिमाचल प्रदेश का कौन सा ज़िला लगता है, तो ये सबसे पहले जो है हमारा किन्नौर ज़िला लगता है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें कि उत्तर में कौन-कौन से ज़िले आते हैं, तो उत्तर में जो है एक चंबा और एक लाहौल स्पीति, ये दो ज़िले पड़ते हैं। अगर हम बात करें पश्चिम में, तो पश्चिम में कांगड़ा ज़िला पड़ता है और यदि हम बात करें दक्षिण में, तो दक्षिण में सिरमौर ज़िला पड़ता है। अगर हम पूरे ज़िलों को डिस्कस करें तो देखिए कौन-कौन से जो हिमाचल प्रदेश के बारह ही ज़िले हैं, तो इनको याद रखना आसान है। सबसे पहले लाहौल स्पीति, चंबा, कांगड़ा, कुल्लू, किन्नौर, ठीक है, ये हो गए आपके पाँच ज़िले। और इसमें से ये ले लीजिए आप ऊना। तो उसके बाद ये बीच में छोटा सा ज़िला आता है, तो ये जो है ये ज़िला पड़ता है हमीरपुर और ये ज़िला जो बीच में है ये पड़ता है मंडी। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये पड़ता है बिलासपुर और ये पड़ता है शिमला, ठीक है। और ये ज़िला सोलन है और ये सिरमौर है। इस प्रकार से जो है हिमाचल प्रदेश के ये बारह ज़िले हैं। तो एक बार हम फिर से रिपीट कर देते हैं बारह ज़िलों को। तो लाहौल स्पीति, चंबा, किन्नौर, कांगड़ा, कुल्लू, शिमला, मंडी, सिरमौर, सोलन, ऊना, बिलासपुर और हमीरपुर। तो ये आप याद रख सकते हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश जो है वो किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है। तो हिमाचल प्रदेश जो है वो पश्चिम हिमालय पर्वत श्रृंखला में स्थित है, ठीक है। तो ये जो हिमाचल प्रदेश है ये डायरेक्ट प्रश्न आपसे पूछ लिया जाता है कि ये किस श्रृंखला में स्थित है, तो पश्चिम हिमालय श्रृंखला में जो है वो स्थित है। उसके पश्चात अगर हम बात करें कि हिमाचल प्रदेश की जो है स्थिति, तो ये तो ये है पचहत्तर डिग्री सैंतालीस मिनट पचपन सेकंड से लेकर जो है उनासी डिग्री चार मिनट बीस जो है सेकंड पूर्व में। और अगर बात करें उत्तर में तो तीस डिग्री बाईस मिनट चालीस सेकंड से लेकर तैंतीस डिग्री बाईस मिनट बारह मिनट चालीस सेकंड उत्तर अक्षांश में। और अगर हम बात करें कि हिमाचल प्रदेश की जो है कुल प्रादेशिक सीमा, तो ये है एक हज़ार एक सौ सत्तर किलोमीटर। तो नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि हिमाचल प्रदेश के ज़िले, उनका क्षेत्रफल तथा प्रत्येक ज़िले द्वारा स्पर्श की गई अन्य ज़िलों व राज्यों के साथ जो है सीमाओं का ब्यौरा। तो अगर इसमें हम बात करें तो सबसे पहले आपको क्रम संख्या दी गई है और उसके बाद ज़िले बताए गए हैं। तो सबसे पहले हम ज़िलों के ऊपर ही चलेंगे। तो सबसे पहले ज़िला हमारे पास आता है लाहौल स्पीति। तो लाहौल स्पीति के बाद चंबा, किन्नौर, कांगड़ा, कुल्लू, शिमला, मंडी। उसके बाद जो है वो नेक्स्ट ज़िले जो हमारे पास आते हैं वो आते हैं सिरमौर, सोलन, ऊना, बिलासपुर और हमीरपुर। तो इन ज़िलों के जो हैं सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम जो है वो इनका क्षेत्रफल देखेंगे तो क्षेत्रफल सबसे पहले आता है लाहौल स्पीति का तो तेरह हज़ार पाँच सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर, उसके बाद चंबा का छः हज़ार पाँच सौ बाईस वर्ग किलोमीटर, उसके बाद किन्नौर का छः हज़ार चार सौ एक वर्ग किलोमीटर, उसके बाद कांगड़ा का पाँच हज़ार सात सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर, उसके बाद कुल्लू तो इसका है पाँच हज़ार पाँच सौ तीन वर्ग किलोमीटर, उसके बाद शिमला का है पाँच हज़ार एक सौ इकतीस वर्ग किलोमीटर। उसके बाद यदि हम बात करें तो मंडी का आता है उनतालीस तीन हज़ार नौ सौ पचास वर्ग किलोमीटर। उसके बाद अगर हम बात करें तो सिरमौर का आता है दो हज़ार आठ सौ पच्चीस वर्ग किलोमीटर। उसके बाद सोलन का एक हज़ार नौ सौ छत्तीस वर्ग किलोमीटर। उसके बाद ऊना का एक हज़ार पाँच सौ चालीस वर्ग किलोमीटर और उसके बाद बिलासपुर का एक हज़ार एक सौ सतासठ वर्ग किलोमीटर और हमीरपुर का आता है एक हज़ार एक सौ अठारह वर्ग किलोमीटर। तो यदि हम बात करें तो इन जो क्षेत्रफल हैं इनको याद रखना आसान है, लेकिन या इनको आप तीन चार बार रिवाइज़ करो। सबसे पहले इसको अपनी बुक पर लिखो जो आपकी कॉपी है। उसके बाद जो है इनको चार पांच बार जो है वो रिवाइज़ करो। फिर रिवाइज़ करने के बाद फिर एक जो है मतलब बिना कापी पेन लिए जो है अपने मन में एक बार जो है इनका ध्यान करना है कि आपको जो है किस जो क्षेत्रफल है उसमें जो याद रखने में कठिनाई आ रही है उसको एक दो बार याद करो। तो दोस्तों इसके लिए जो है हमने एक ट्रिक भी बनाई हुई है, लेकिन ट्रिक की वीडियो आपको जो है हिमाचल प्रदेश से संबंधित जो है ट्रिक से संबंधित एक एक वीडियो आपको जो है दोपहर को जो है वो 12 बजे के बाद उपलब्ध करवाई जाएगी। तो अब हम यदि इन ट्रिक्स को याद कराने लगे तो इनमें जो है ज़्यादा टाइम लगेगा, तो इनके लिए एक अलग से एक एक डेली सेपरेट वीडियो आपको दी जाएगी हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए। तो अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन आपने ज़रूर प्रेस करना है। तो हम बात कर रहे थे क्षेत्रफल हमने डिस्कस कर लिया, उसके बाद हम बात करते हैं मुख्यालयों की। तो जो हर डिस्ट्रिक्ट का है तो वो जो मुख्यालय है वो बिल्कुल सेम है, लेकिन चार ऐसी डिस्ट्रिक्ट हैं जिनका जो है वो मुख्यालय सेम नहीं है, अर्थात ज़िले के नाम पर नहीं है। तो उनका जो मुख्यालय है तो वो कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं लाहौल स्पीति।
तो लाहौल स्पीति जो है उसका जो है वो है केलांग, और उसके बाद अगर हम बात करें किन्नौर तो किन्नौर का है रिकांगपियो, और यदि हम बात करें कांगड़ा की तो कांगड़ा का है धर्मशाला, और यदि हम बात करें सिरमौर की तो सिरमौर का है नाहन। तो ये चार जो है वो चार ज़िले हैं जिनके मुख्यालय सेम नहीं है, अर्थात अलग हैं। तो कौन कौन से? लाहौल स्पीति का जो है केलांग, उसके बाद अगर किन्नौर की बात करें तो रिकांगपियो, कांगड़ा का धर्मशाला, और सिरमौर की अगर बात करें तो नाहन। बाकी सबके जो है वो मुख्यालय सेम हैं। अब हम बात करते हैं जो है ज़िलों की जो है अन्य ज़िलों के साथ जो है जो सीमाएँ स्पर्श करती हैं उनके बारे में। तो इनमें आपने सबसे मेनली जो ध्यान रखना है वो रखना है कि सबसे ज़्यादा किस ज़िले, कौन सा ज़िला है जिसकी अन्य ज़िलों के साथ लगती है और सबसे कम कौन है। तो सबसे ज़्यादा है कांगड़ा और मंडी, क्योंकि ये क्षेत्रफल के अनुसार भी जो है कांगड़ा सबसे बड़ा है, तो इसकी वैसे ही नेचुरल सी बात है कि इसकी जो है अन्य ज़िलों के साथ भी सीमाएँ अधिक लगेंगी, और मंडी दूसरे नंबर पर आता है। तो ये दोनों ज़िले जो है वो अन्य ज़िलों से छः छः अन्य ज़िलों से जो है वो अपनी सीमाएँ जो है स्पर्श करते हैं। और सबसे कम जो है वो सबसे कम कौन ऐसा ज़िला है जिसकी सबसे कम लगती हैं, तो ये है आपके पास एक है चंबा और एक है सिरमौर। ठीक है, चंबा और सिरमौर। तो ये चंबा और सिरमौर दो ऐसे ज़िले हैं जिनकी जो है अन्य ज़िलों के साथ जो है दो दो सीमाएँ लगती हैं। तो अब नेक्स्ट हम बात करते हैं, वैसे तो थ्योरी मैंने बहुत ज़्यादा इसमें इंक्लूड की है, लेकिन अभी जो है ये क्रैश कोर्स के हिसाब से जो है आपको पूरी चीज़ें तो इसके लिए जो है अलग से जो है सेपरेट अलग-अलग वीडियो आएंगी, जो मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से इनको याद रखना है। आप एक क्रैश कोर्स में इनको याद भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये जो है ये आपका एक ऐसा समझ लो कि ये आपका बेस जो है क्लियर कर रहा किया जा रहा है इन क्रैश कोर्स के ज़रिए। तो वीडियो को आप ध्यान से देखिए। अगर आप इन जो वीडियो मैं आपको क्रैश कोर्स के ज़रिए दे रहा हूँ, इनके अगर आप नोट्स बना लेते हैं तो आपके लिए बहुत बेनिफिट है। तो आपको जो है वो ज़्यादा इधर उधर से जो है स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। तो यदि हम बात करते हैं सीमाओं की, तो जो सीमाएं हैं वो किस ज़िले के साथ कितनी लगती हैं, तो इसके लिए भी एक जो है वो ट्रिक है। तो उस ट्रिक को मैं यहाँ बता देता हूँ, लेकिन पूरी जो है उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता अभी, तो उसके लिए आपको थोड़ा इंतज़ार करना होगा। तो इसके लिए ट्रिक है दो चार छः तीन तीन चार छः चार पाँच चार दो, ये नंबर है एक। इसमें जो ज़िले हैं उनको जो है वो हर ज़िले के लिए एक नंबर है और उन, उस हर ज़िले को लाइन वाइज तरीके से याद करने के लिए एक ट्रिक बनाई गई है। तो आप ये बता सकते हैं कि सबसे ज़्यादा किस ज़िले के साथ सीमाएँ लगती हैं, सबसे कम किस ज़िले के साथ सीमाएँ लगती हैं और किस ज़िले के साथ कितनी जो है अन्य ज़िले हैं उनकी सीमाएँ लगती हैं। तो जैसे दो है तो ये चंबा के लिए है, दो उसके बाद चार है तो ये लाहौल स्पीति के लिए है, फिर उसके बाद छः है कांगड़ा के लिए है, फिर किन्नौर के लिए तीन है, कुल्लू के लिए तीन है और किन्नौर ऊना के लिए जो है वो चार है, मंडी के लिए छः है, फिर बिलासपुर के लिए चार है, फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो शिमला के लिए पाँच है और सोलन के लिए चार है और सिरमौर के लिए दो है। तो इस प्रकार से जो है ये ट्रिक बनाई गई है। तो इसको हम नेक्स्ट पार्ट में जो हम 12 बजे एक वीडियो आपको ट्रिक की उपलब्ध करवाएंगे, उसमें जो है ये जो हम आपको ट्रिक देंगे इनके लिए वो वीडियो होगी। तो दोस्तों वैसे तो इसको आप मोटे-मोटे तौर पर जो है वो याद कर सकते हैं, लेकिन आपको एग्जैक्ट पता जो है उस ट्रिक से ही लगेगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा जिससे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो अब हम नेक्स्ट अगर बात करें तो जो हमने आपको बताया कि इसका भौगोलिक क्षेत्रफल जो है वो, जो हम सीमाओं की बात करें, जो प्रादेशिक सीमा इसकी कितनी है तो ये है एक हज़ार एक सौ सत्तर किलोमीटर। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं जो वन लाइनर प्रश्न की फॉर्म में हमने जो है क्रैश कोर्स को डिज़ाइन किया है। तो हिमाचल प्रदेश का कुल क्षेत्रफल कितना है तो ये है पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो पूरे क्षेत्रफल को याद करने की भी हम ट्रिक आपको जल्दी ही प्रोवाइड करवाएंगे। तो हिमाचल प्रदेश का भारत के क्षेत्रफल में योगदान है तो एक पॉइंट सेवन परसेंट, तो वन पॉइंट सेवन परसेंट जो है वो भारत के क्षेत्रफल में जो है हिमाचल प्रदेश के क्षेत्रफल का योगदान है। अगर हम बात करें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है ये कितवा जो है वो राज्य है तो ये है अठारहवां, अर्थात और जो है ये जब राज्य बना था तो ये अठारहवां ही राज्य बना था और क्षेत्रफल की दृष्टि से भी ये अठारहवां ही राज्य है। अगर इसकी जनसंख्या 2011 के अकॉर्डिंग बात करें तो अठासठ लाख छप्पन हज़ार पाँच सौ नौ है। और यदि हम बात करें हिमाचल प्रदेश का भारत की कुल जनसंख्या में जो है वो स्थान, अगर हम जो है केंद्र शासित प्रदेशों को भी इंक्लूड कर लेते हैं तो इसका स्थान जो है वो इक्कीसवां है। तो हिमाचल प्रदेश का जो है भारत की जनसंख्या में कौन सा स्थान है? तो ये है इक्कीसवां। अगर हम तो जो बात करें कि अगर केंद्र शासित प्रदेशों के को भी ऐड कर लें तो इसका जो स्थान होगा वो होगा जो है वो बावन। अगर केंद्र शासित प्रदेश यहाँ पर मिस्टेक से लिखे गए हैं तो केंद्र शासित प्रदेश जो है आपको, आपने कमेंट कर कर बताना है कि कितने हैं। तो केंद्र शासित प्रदेश मैं आपको बता दूँ आठ हैं, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर जो एक राज्य था उसे केंद्र शासित प्रदेश का जो है दर्जा मिला है और लद्दाख एक और जो है केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। तो जम्मू कश्मीर के पहले हमारे आठ थे, लेकिन दमन और द्वीप और नागर एंड जो दादर हवेली है उसको इंक्लूड कर कर एक जो केंद्र शासित प्रदेश बना है। और जो पहले तो सात केंद्र शासित प्रदेश थे, लेकिन जम्मू कश्मीर और लद्दाख दो बने तो नौ हो गए, लेकिन दादर और नागर और दमन द्वीप जो एक केंद्र शासित प्रदेश थे उनको जो है इंक्लूड कर कर एक ही केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिल गया है, तो उसको एक को माइनस कर कर आठ रह जाते हैं। तो अब हम बात करें कि हिमाचल प्रदेश जो गठन हुआ है वो कितना, जो तीस रियासतों को, छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर इसका जो है वो गठन किया गया है और पंद्रह अप्रैल 1948 को ये जो है वो इसे जो है राज्य का दर्जा मिला था, लेकिन हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था और इसे राज्य का दर्जा कब मिला तो ये मिला है 25 जनवरी 1971 को। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं कि किस प्रकार से जो है हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ। तो 1948 से लेकर इक्यावन तक जो है हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त क्षेत्र रहा, जिसमें सबसे पहले मुख्य आयुक्त जो है वो आते हैं एन सी मेहता, फिर उसके उसके बाद आते हैं ई पेनरल मून और उसके बाद आते हैं अंतिम जो है भगवान सहाय। उसके बाद जो है उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक ग श्रेणी का राज्य रहा और उन्नीस सौ छप्पन के से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक जो है हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश था और 25 जनवरी 1971 को जो है हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला। और जब ये इसका गठन हुआ तो ये जो है अठारहवें नंबर का राज्य जो है वो बना था। और हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो मुख्य नदियों की तो ये हैं पांच। कौन कौन सी? सतलुज, ब्यास, रावी, यमुना और चिनाब।
अगर हम बात करें सबसे लंबी नदी की तो ये है सतलुज, और सबसे छोटी की अगर बात करें तो यमुना है, और जल, जो जल घनत्व की दृष्टि से अगर बात करें तो चेनाब नदी है। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो जो हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश का पूर्वी जिला कौन सा है तो ये है किन्नौर। अगर हम बात करें उत्तरी ज़िले की तो चंबा और लाहौल स्पीति है, मैप में मैंने आपको बताया था। हिमाचल प्रदेश का दक्षिणी जिला जो है सिरमौर है, और हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ज़िले की अगर बात करें तो लाहौल स्पीति है, और सबसे छोटे ज़िले की बात करें तो हमीरपुर है। किस हिसाब से? तो ये है क्षेत्रफल के हिसाब से। तो इसका क्षेत्रफल कितना है? लाहौल स्पीति का जो क्षेत्रफल है वो मैंने आपको बताया है कि कितना है, तो तेरह हज़ार पाँच सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर। और अगर जो है हमीरपुर की बात करें तो हमीरपुर का कितना है, तो ये है एक हज़ार एक सौ सत्रह वर्ग किलोमीटर। तो ये भी आपने जो है रिवाइज करते हुए चलना है। नेक्स्ट हम बात करें कि सबसे ज़्यादा ज़िलों जो है वो सीमा स्पर्श करते हैं तो कौन सा ज़िले वो हैं, तो ये हैं कांगड़ा और मंडी, मैंने पहले भी आपको बताया। और सबसे कम चंबा और सिरमौर। अगर इनकी बात करें तो ये छः छः डिस्ट्रिक्ट्स के साथ सीमा स्पर्श करते हैं, अर्थात साझा करते हैं, और ये दो दो के साथ करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट मैप मैंने आपको बता दिया है कि मैप किस प्रकार से है हिमाचल प्रदेश का। तो इसमें अगर हम बात करें कि इसको अगर हम मैपिंग सिस्टम से लें तो इसमें अगर बात करें, इसको डिवाइड करें तो मैंने पहले भी आपको बताया कि ये पूर्व दिशा है, ये पश्चिम है, ये उत्तर है और ये दक्षिण है। काफ़ी भाइयों को पता होना, लेकिन जिसको पता नहीं है उसके लिए मैं ये बता रहा हूँ। तो अगर हम बात करें तो अगर मैपिंग की हम बात करें तो मैंने आपको बता दिया। तो अगर हम बात करें कि पूरब में कौन सा ज़िला पड़ता है तो मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया कि पूरब में जो है वो किन्नौर ज़िला पड़ता है। और अगर हम बात करें दक्षिण में तो दक्षिण में कौन सा ज़िला पड़ता है, तो दक्षिण में हमारा जो ज़िला पड़ता है वो पड़ता है सिरमौर। उसके बाद ये है सिरमौर और ये है किन्नौर। उसके बाद अगर हम बात करें उत्तर में तो उत्तर में दो ज़िले पड़ते हैं, चंबा और लाहौल स्पीति। अगर हम बात करें कि जो है मध्य में कौन से ज़िले पड़ते हैं तो मध्य में पड़ते हैं जो है मंडी और कुल्लू। तो मंडी और कुल्लू ये दो ज़िले आते हैं। और यदि हम बात करें कि पश्चिम में तो पश्चिम में हमारा पड़ता है कांगड़ा। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट बात करें तो आपको थ्योरी के रूप में भी लिख कर दिया गया है, इसको आप पढ़ सकते हैं। तो अब हम करते हैं नेक्स्ट बात।
तो कितने जो हैं वो राज्यों के साथ जो है हिमाचल प्रदेश जो है अपनी बाउंड्री शेयर करता है। तो अगर हम बात करें जो है ज़िलों की, तो जो हिमाचल प्रदेश है वो कितने राज्यों से करता है? तो ये करता है चार राज्यों से, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा और पंजाब। तो ये आप देख सकते हैं कि कित कौन कौन से ज़िले हैं जो है किस जो है वो राज्य के साथ लगते हैं। तो अगर हम बात करें तो सबसे जो ज़्यादा है वो सबसे ज़्यादा पंजाब के साथ जो है वो ज़िले लगते हैं, तो इसके साथ लगते हैं पाँच, हरियाणा के साथ लगते हैं दो, उत्तराखंड के साथ लगते हैं तीन, किन्नौर, सिरमौर और शिमला। और उत्तर प्रदेश के साथ एक ही ज़िला लगता है सिरमौर। और जो जम्मू एंड कश्मीर है, जो अब केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा जिसे मिला है, उसके साथ जो है दो ज़िले लगते हैं, चंबा और कांगड़ा। तो उसके बाद हम आपको जो है वो मैप में बताते हैं कि किस प्रकार से जो है कौन-कौन से ज़िले लगते हैं। तो ये भी जो है एक हाथ से तैयार किया गया मैप है, तो इसमें भी आप देख सकते हैं। तो देखिए ये हमारा हिमाचल प्रदेश पड़ता है। तो हिमाचल प्रदेश के अगर हम बात करें कि उत्तर में, तो उत्तर में ये देखिए आप जम्मू एंड कश्मीर, कुछ हिस्सा है जम्मू एंड कश्मीर का है, तो कुछ हिस्सा लद्दाख का है, जो एक राज्य था वहाँ जो 370 धारा है उसको हटाने के बाद जो है इसको एक जो है वो दो अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया है। तो जम्मू के साथ जो है कौन-कौन से ज़िले लगते हैं, तो ये लगते हैं लाहौल स्पीति और जो है चंबा। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये हमारा पड़ता है उत्तर प्रदेश, और इसके साथ जो है एक ज़िला पड़ता है जो लगता है जिसका नाम है सिरमौर। और उसके बाद अगर हम बात करें कि नेक्स्ट जो हमारा ज़िला पड़ता है वो है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड के साथ तीन ज़िले लगते हैं, जो कौन-कौन से हैं, किन्नौर, सिरमौर और शिमला। उसके बाद अगर हम बात करें कि जो हमारे पास पंजाब है, तो पंजाब के साथ जो है ये हमारा पंजाब जो है राज्य पड़ता है। तो पंजाब के साथ कितने ज़िले लगते हैं, तो पाँच ज़िले लगते हैं। कौन-कौन से ज़िले लगते हैं, तो ये लगते हैं कांगड़ा, चंबा, ऊना, बिलासपुर और सोलन। उसके बाद हरियाणा के साथ जो है दो ज़िले लगते हैं, जो हैं सोलन और सिरमौर। तो आपने देख लिया और चीन तिब्बत के साथ भी जो है कुछ बाउंड्री शेयर करता है हिमाचल प्रदेश। तो इसमें जो है वो कौन-कौन से दो ज़िले लगते हैं? तो ये लगते हैं किन्नौर और लाहौल स्पीति। ये दो ज़िले जो हैं वो इनकी सीमाएँ जो है चीन तिब्बत के साथ जो है अटैच हैं। तो इस प्रकार से आपने भारत का मैप में हिमाचल प्रदेश का जो है वो स्ट्रक्चर देख लिया कि किस प्रकार से जो है हिमाचल प्रदेश का जो है भौगोलिक विस्तार है। तो उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास अब टॉपिक आता है टॉपिक टू वन पॉइंट टू। तो इसमें हम जो है वो क्या डिस्कस करेंगे? तो हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाएं व पर्वत चोटियाँ। तो ये जो पार्ट वन था ये आपने देख लिया हिमाचल प्रदेश का भौगोलिक विस्तार। उसके बाद पार्ट टू आता है जो 1.2 के नाम से हमने जो है वो यहाँ पर लिखा है हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाएं व पर्वत चोटियाँ। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी होगी, अंत तक जो है वो बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। आप हिमाचल प्रदेश के बारे में बहुत कुछ जो है वो जानेंगे। अगर आपको एक बार में देखिए किसी को भी जो है इतने जल्दी याद नहीं होता, इतने जल्दी जो है सब चीज़ें जो हैं वो याद होना बहुत मुश्किल है। लेकिन अगर आप एक दो बार वीडियो देखें फिर से और उसके बाद जो है सबसे पहली बार जो है अपने नोट्स नहीं बनाने हैं, क्योंकि पहली बार में इतना ज़्यादा पता नहीं लगता है। दूसरी बार एक बार फिर से इस वीडियो को जो है वो आप देखिएगा, जब आपने एक बार पूरी देख ली उसके बाद दोबारा से जब आपको टाइम लगे तो आपने एक बार फिर से इस वीडियो को देखना है। फिर जब उस टाइम जब पहली बार आपने देखा होगा तो आपको जो है 20 से 30 परसेंट जो है समझ आया होगा, और जब आप दूसरी बार इस वीडियो को देखेंगे तो आप जो है 50 टू 70 परसेंट जो है आपको समझ आया होगा। अगर उसके बाद जो है जब आप नोट्स बनाएंगे तो आपको जो है वो ज़्यादा समझ आएगा, और तो आप 70 से 80 परसेंट जो है वो समझ जाएंगे कि किस प्रकार से जो है क्या बताया गया है वीडियो में। और इसी प्रकार से जो है आपने शाम को जब आठ बजेंगे तो आपको एक मॉक टेस्ट के रूप में जो है जो हमने इस इस वक्त हम पढ़ रहे हैं वो आपको मॉक टेस्ट के रूप में जो है क्वेश्चन दिए होंगे, तो वो भी आपने ज़रूर लगाने हैं। तो शुरू करते हैं नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाएं।
तो हिमाचल प्रदेश की जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं उन्हें तीन भागों में बांटा गया है, मध्य पर्वत श्रृंखला और उच्च पर्वत श्रृंखला। जो निम्न पर्वत श्रृंखला है वो है 350 मीटर से लेकर एक जो 1500 मीटर तक और 1500 मीटर से 4500 मीटर तक मध्य पर्वत श्रृंखला और उच्च पर्वत श्रृंखला है 4500 मीटर से लेकर 7000 मीटर तक। तो इस प्रकार से जो है ये हिमाचल प्रदेश की पर्वत श्रृंखलाओं का विभाजन किया गया है। अगर हम मैप में देखें तो मैप में जो है वो इस प्रकार से जो है आपको पर्वत श्रृंखलाओं का विभाजन किया हुआ मिलेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं थ्योरी पर, उसके बाद मैप में समझेंगे। तो अगर हम बात करें निम्न पर्वत श्रृंखला की, निम्न पर्वत श्रृंखला को जो है वो शिवालिक पर्वत श्रृंखला के नाम से भी जाना जाता है इसे, और शिवालिक का अर्थ है शिव की जटाएं। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, आपको नोट्स में जो है वन लाइनर की फॉर्म में मैंने लिखा हुआ है, लेकिन अक्सर एग्जाम में ये इस जो श्रृंखला वाला पर्वत श्रृंखलाओं वाला टॉपिक है इसमें से एच पी एस एस सी जो भी अदर एग्ज़ाम होते हैं उनमें ऐसे प्रश्न अक्सर पूछ लिए जाते हैं, तो आपने ध्यान रखना है। और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? 350 मीटर से लेकर 1500 मीटर तक। और इसकी औसतन वर्षा की अगर हम बात करें तो ये है 1500 मीटर से लेकर 1800 मीटर तक। और शिवालिक क्षेत्र को अन्य किस नाम से जानते हैं? तो मोनांक पर्वत, और एक आएगा मौलांक पर्वत, ये लिखा हुआ है मोनांक और वो होगा मौलांक। तो ये दोनों जो है कंफ्यूजन करने वाले वर्ड हैं, तो इनको ध्यान से समझना है आपने। तो मोनांक पर्वत किसे कहते हैं? शिवालिक क्षेत्र को मोनांक पर्वत भी कहते हैं। शिवालिक पर्वत श्रेणी में आने वाले जिले तो कौन-कौन से जिले हैं? तो ये सात जिले पड़ते हैं। तो सिरमौर, सोलन, बिलासपुर, ऊना, हमीरपुर, मंडी और कांगड़ा। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट जो है वो आता है शिवालिक पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र में बोई जाने वाली जो फसलें हैं वो कौन-कौन सी फसलें हैं जो हिमाचल प्रदेश के अंतर्गत बोई जाती हैं? तो ये हैं गेहूं, मक्की, धान, गन्ना, अदरक, जो अक्सर हम देखते हैं गेहूं, मक्की, धान, गन्ना, अदरक, ये जो है वो हमारे निचले जो शिवालिक पर्वत श्रेणी के अंतर्गत जिले आते हैं। बिलासपुर हो गया, अदर जैसे ऊना, हमीरपुर, मंडी, कांगड़ा, सिरमौर, सोलन इत्यादि जो निचले निम्न पर्वत श्रृंखला है, जो शिवालिक पर्वत श्रृंखलाएं हैं, उनके अंतर्गत ये अक्सर आप देखते हैं ये फसलें जो हैं वो बोई जाती हैं। और यदि शिवालिक पर्वत श्रेणी के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले मुख्य वृक्ष जो हैं वो हैं खैर, कचनार, आम, शीशम, तूत, साल, बांस इत्यादि।
कौन कौन से हैं? खैर, कचनार, आम, शीश, तूत, साल, बांस आदि। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है मध्य पर्वत श्रृंखला। सबसे पहले मैं आपको मैप में ले चलता हूँ कि किस प्रकार से जो है वो जो शिवालिक पर्वत श्रृंखला है को जो मैंने आपको बताया सात जिले पड़ते हैं, तो कौन कौन से हैं? ये हैं सात जिले। देखिए मैप को भी आपने ध्यान ध्यान से एनालिसिस करना है कि किस प्रकार से क्या बताया गया है। तो देखिए जो आपका चंबा और लाहौल स्पीति है इनको आपने छोड़ देना, कुल्लू को भी आपने, किन्नौर को भी और शिमला को भी, ठीक है। ये पाँच जिले आपने छोड़ देने। पाँच के अलावा जो भी जिले बाकी बचते हैं, बचते कितने हैं? सात जिले बचते हैं। तो ये सात जिले जो हैं वो निम्न पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आते हैं। आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ पाँच जिले छोड़ देने। कौन कौन से? चंबा, कांगड़ा, कुल्लू, किन्नौर और शिमला। तो अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो तो नेक्स्ट अब हम बात करते हैं मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत। तो मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र हैं सिरमौर, मंडी, चंबा, कांगड़ा। तो अब आप कंफ्यूजन होंगे कि आप जो सर ने पहले ये क्या बताया, तो मैंने सबसे पहले जो है सिरमौर, मंडी, चंबा और कांगड़ा जो बताए वो ज़िले पूर्ण रूप से नहीं, ये पूर्ण रूप से वो नहीं आते हैं, उनका कुछ भाग आता है और कुछ भाग जो है वो जो है जैसे नाहन, सिरमौर का नाहन और पंचाद हो गया, उसके बाद मंडी का करसोग और चियोट हो गया, चंबा का चुराह हो गया, कांगड़ा का पालमपुर तहसील हो गई। तो ये जो कुछ एरिए हैं ये जो है मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आते हैं। तो ये भी आपने याद रखना है। चार जिलों के कुछ कुछ भाग जो हैं वो आपको मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत देखने को मिलेंगे। तो अब हम बात करें कि जो मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आने वाले जिले हैं, तो मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत जो है आने वाले जो है वो छः जिले हैं, लेकिन मुख्य रूप से आपने चार ही जिले याद रखने हैं कि कौन-कौन से हैं। तो ये पड़ते हैं आपके सिरमौर, मंडी, चंबा और कांगड़ा। उसके बाद अगर हम बात करें कि जो मध्य पर्वत श्रृंखला की समुद्र तल से ऊंचाई, तो ये मैप में मैंने आपको बताया था कि कितनी ऊंचाई है। तो यह जो मध्य पर्वत श्रृंखला है उसकी है 1500 मीटर से 4500 मीटर। और अगर जो है निम्न पर्वत श्रृंखला की अगर हम बात करें तो यह 350 से लेकर कितनी 1500 मीटर तक।
तो अगर हम बात करें मध्य पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आने वाले जो पाए जाने वाले वृक्ष हैं वो कौन-कौन से हैं, तो अखरोट, सेब, देवदार। उसके बाद जो है धौलाधार पर्वत श्रृंखला मुख्य रूप से किस जिले में पड़ती है, तो ये पड़ती है कांगड़ा जिले में। आपने ध्यान रखना है कि धौलाधार जो पर्वत श्रृंखला है वो कहाँ पड़ती है, कांगड़ा में। उसके बाद अगर हम बात करें धौलाधार पर्वत श्रृंखला का अन्य नाम, तो ये है मोलांक पर्वत। और कमेंट कर कर आपने बताना है, पीछे जो मैंने आपको बताया कि मोनांक पर्वत श्रृंखला जो है वो किसे कहते हैं, तो ये आपने कमेंट कर कर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। आपने देखना है कि आपको कितना जो है वो याद हो रहा है इस वीडियो को देखकर। यदि नहीं हो रहा है तो भी आपने निराश नहीं होना है, क्योंकि पहली बार में इतना ज़्यादा याद किसी को भी नहीं होता। तो आपने दूसरी बार इस वीडियो को ज़रूर देखना है। उसके बाद आपने तुरंत नोट्स बनाना शुरू कर देना है और नोट्स से आपने पढ़ना है। जहां आपको कन्फ्यूज़न लगे कमेंट कर कर बताइए। अगर आपको कन्फ्यूज़न लगता है किसी चीज़ में और नहीं लगता है तो आप जो है नोट्स अपने तैयार कीजिए और कमेंट कर कर आपने बताना है कि आपको इन जो लेक्चर सीरीज हैं जो आने वाली हैं उनके अंतर्गत जो है वो आपको कौन सा टॉपिक समझ नहीं आया उसको जो है दोबारा एनालिसिस कर कर आपके सामने फिर से वीडियो लाई जाएगी। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें धौलाधार पर्वत श्रृंखला कांगड़ा के अतिरिक्त किस क्षेत्र में पाई जाती है, तो ये कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो चंबा और मंडी में पाई जाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला किसे कहते हैं, तो ये कहते हैं चंबा को। तो धौलाधार पर्वत श्रृंखला और पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला ये दो वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तो धौलाधार पर्वत श्रृंखला कांगड़ा में और जो आपकी पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला है वो चंबा जिले में पड़ती है। ये आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। अक्सर एग्ज़ाम में जो है एग्ज़ाम जो कंडक्ट कराते हैं वो इस प्रश्न को डाल देते हैं और अक्सर बच्चे कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि धौलाधार किसका होगा और पीर पंजाल किस जिले के अंतर्गत आती होगी। वो उल्टा कराते हैं कि धौलाधार को चंबा में लगा आते हैं और पीर पंजाल को कांगड़ा में। तो इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना है। उसके बाद उच्च पर्वत श्रृंखला, उच्च पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत जो है वो किस नाम से जाना जाता है, तो बृहत हिमालय या अल्पाइन क्षेत्र के नाम से जो है उच्च पर्वत श्रृंखला को जाना जाता है। और उच्च पर्वत श्रृंखला को जो है नेक्स्ट अगर हम बात करें कि इसके अंतर्गत आने वाले क्षेत्र, तो चंबा, लाहौल स्पीति और किन्नौर, ये तीन क्षेत्र जो हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं। कौन कौन से? चंबा, लाहौल स्पीति और किन्नौर।
तो ये तीन क्षेत्र आते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि उच्च पर्वत श्रृंखला के जो है समुद्र से ऊंचाई, तो समुद्र तल से इसकी ऊंचाई मैंने आपको बताया है कि 4500 मीटर से लेकर 7000 मीटर के बीच। तो उसके बाद नेक्स्ट हम आपको कुछ और इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो अगर हम बात करें कि बृहत हिमालय या अल्पाइन क्षेत्र कौन सी पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आता है, तो जास्कर पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो बृहत हिमालय या अल्पाइन क्षेत्र जो है वो कौन सी जो है पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत आता है, तो जास्कर पर्वत श्रृंखला से आता है। और अक्सर एग्जाम में ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि जो है हिमाचल प्रदेश को कौन सी पर्वत श्रृंखला अलग करती है, तो ये है जास्कर पर्वत श्रृंखला जो तिब्बत जो है तिब्बत में पड़ती है, हिमाचल प्रदेश को अलग करती है तिब्बत से। तो ये आपने इम्पोर्टेंट याद रखनी है बात कि कौन सी पर्वत श्रृंखला है जो हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से अलग करती है, तो ये है जास्कर पर्वत श्रृंखला। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें कि हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो ये है सिल्ला। सिल्ला किस जिले में पड़ती है? किन्नौर में पड़ती है और 7025 इसकी ऊंचाई है, हाइट। उसके बाद अगर हम बात करें ये हिमाचल प्रदेश किस ज़िले में जो है स्थिति क्या है इसकी, तो मैंने सबसे पहले ही आपको बताया था पश्चिम हिमालय इसकी स्थिति है कि पश्चिम हिमालय में हिमाचल प्रदेश स्थित है। मध्य हिमालय पर्वत श्रृंखला को जो है इस प्रकार से जो है मैप में हमने जो है वो डिस्क्राइब किया हुआ है, तो आपने देख लेना है कि कौन-कौन से ज़िले पड़ते हैं। छः ज़िले मैंने आपको बताए थे, तो ये आपने ध्यान में रखने हैं। कौन-कौन से हैं छः ज़िले? देखो सिरमौर, उसके बाद जो है आपका शिमला पड़ता है, और उसके बाद जो है मंडी, और जो नेक्स्ट है चंबा, कांगड़ा, और जो है आपका सोलन। तो ये आपने जो है छः ज़िले ध्यान में रखने हैं कि कौन-कौन से ज़िले पड़ते हैं, और जो मैंने आपको बताया कि किस डिस्ट्रिक्ट से कितना कितना भाग आता है, तो ये आपने ध्यान रखना है। और जो हमारी बृहत हिमालय पर्वत श्रृंखला या उच्च हिमालय पर्वत श्रृंखला है, उसके अंतर्गत ये तीन जो ज़िले आते हैं ये भी आपने ध्यान में रखने हैं। बिल्कुल इजी है, अगर आप मैप भी बनाएं, मैप देखें, मैप से समझें। अगर आप रटने की कोशिश करेंगे तो आप कुछ समय बाद इन चीज़ों को भूल जाएंगे। तो मेरे चैनल का यही मोटो है कि पढ़ें ऐसा याद रहे जैसे, कि पढ़ें ऐसे याद रहे जैसे।
तो अगर आपको ये क्रैश कोर्स अच्छा लग रहा है तो अपने अन्य साथियों को भी जो है उनके जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हैं जिसमें HP GK का बहुत महत्वपूर्ण जो है हिस्सा या रोल माना जाता है, तो उनको भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर जो वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन आपने ज़रूर प्रेस करना है। आपको अदर यूट्यूबर की जो वीडियो मिलती हैं जैसे HP GK की, तो उनसे यूनिक जो है स्टडी मटेरियल इस यूट्यूब चैनल पर जो है हिमाचल प्रदेश से संबंधित जो है वो प्रोवाइड करवाया जाएगा। यदि आप जो है मेहनत आपको ये अच्छी लग रही है तो आप आपके रिस्पांस के ऊपर है कि जो हम ये वीडियो जो है प्रोवाइड आपको करवा रहे हैं इनको कंटिन्यू रखें या नहीं। तो इसका पता हमें जो है अगर आप लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो ही हमें पता चलेगा कि आप जो है हमारे द्वारा जो प्रोवाइड करवाई जा रही है वीडियो उन जो आपको अच्छी लग रही है या नहीं। अगर आपको अच्छी नहीं लग रही है तो चैनल जो हम ये वीडियो बना रहे हैं ये क्रैश कोर्स सीरीज़ बंद कर देंगे। अगर आपको समझ आ रही है चीज़ें तो आपने ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करना है। तो दोस्तों नेक्स्ट हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की पर्वत चोटियाँ। तो पर्वत चोटियों की अगर हम बात करें तो पर्वत चोटियों में सबसे पहले सबसे ऊंची चोटी की अगर हम बात करें तो कौन-कौन सी सबसे ऊंची चोटियां हैं हर ज़िले में, तो इनको हम देखेंगे। तो तो यदि बात करें हम हिमाचल प्रदेश की पर्वत चोटियों की, तो सबसे पहले जो है हम बताते हैं लाहौल स्पीति की। तो लाहौल स्पीति की मनरेग जो मणिरेग चोटी है उसकी जो ऊंचाई है वो है छः हज़ार पाँच सौ सतानवे मीटर। उसके बाद चंबा की है पीर पंजाल सबसे ऊंची चोटी जिसकी हाइट है सात हज़ार सॉरी पाँच हज़ार सात सौ बानवे मीटर। उसके बाद अगर हम बात करें कुल्लू की, तो कुल्लू की है डिब्बी बेकरी पिरामिड और इसकी जो कुल्लू की जो है वो है डिब्बी बेकरी पिरामिड और इसकी जो हाइट है वो है चौंसठ सौ मीटर। और हम कांगड़ा की बात करें तो है हनुमान टिब्बा और इसकी जो हाइट है वो है पाँच हज़ार आठ सौ साठ मीटर। किन्नौर की सिल्ला ये सबसे इम्पोर्टेंट है जो अक्सर एग्ज़ाम में पूछी जाती है, तो इसकी जो है सात हज़ार पच्चीस मीटर। उसके बाद ऊना की अगर हम बात करें तो भरवैन है और बारह सौ मीटर इसकी हाइट है। हमीरपुर की है अवाह देवी ग्यारह सौ मीटर है। तो उसके बाद मंडी की नागरू है चौवालीस सौ मीटर। बिलासपुर की बहादुर धा बहादुरपुर धार है एक हज़ार नौ सौ अस्सी मीटर और सोलन की माउंट क्रोल दो हज़ार दो सौ अस्सी मीटर, शिमला की चांसल चोटी है चार हज़ार पाँच सौ बीस मीटर और सिरमौर की है चूड़धार तीन हज़ार छः सौ सैंतालीस मीटर। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश की चोटियों की, तो ये जो मैंने आपको चोटियाँ बताई, इनको आप दो से तीन बार जो है रिवाइज़ करना, कॉपी पर लिखना, आपको जो है एकदम से याद हो जाएंगी। तो उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश की जो अन्य चोटियां हैं, जो इनको ये जो है हिमाचल प्रदेश की सारी चोटियों की अगर हम बात कर रहे हैं, तो देखिए चोटियां जो हैं वो सबसे पहले हम बात करें कि चंबा, तो चंबा में नरसिंह टिब्बा, गौरी देवी का टिब्बा, तमसार, कैलाश, बड़ा खाड़ा, पीर पंजाल, ये चोटियां पड़ती हैं चंबा ज़िले में। अगर हम बात करें लाहौल स्पीति की, तो लाहौल स्पीति में जो है वो हरगारना, श्रृंगला, मुरंगला, छलंगला, तो ये नोट करने वाली चीज़ है कि गला गला जिसमें लगा हो, मैक्सिमम जो है लाहौल स्पीति के अंतर्गत आती हैं, सिर्फ एक दो को छोड़कर। तो कौन कौन सी हैं? तो गोफांगो, मुकरबेहू, सिकरबेहू, सी, सिगरिला और गोफांग, मूल किला और सालतूदा पार, ये सब चोटियां जो हैं इनकी हम या तो ट्रिक लाएंगे या फिर आपको जो है इस प्रकार से याद कराएंगे कि आप कभी ना भूलें। तो इसके लिए आपको जो है इनको लिखना है कॉपी पर और उसके बाद जो है दो से तीन बार रिवाइज़ करना है, आपको ऑटोमेटिक ये याद हो जाएंगी। अगर हम बात करें जो है नेक्स्ट जो हमारे पास आती है जो चोटी कांगड़ा ज़िले में, तो यह है चोलांग और पिन पार्वती। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट है, पिन पार्वती जो है वो कहाँ पड़ती है? तो ये पड़ती है कांगड़ा में। नेक्स्ट हम बात करें कुल्लू में, तो सांच, पतालसू, घोरातनु, उसके बाद पिन पार्वती, इंद्रकिला, उसके बाद सिरखड़, शीतधार, उमसिला, परांगला, उसके बाद मेवा, कांतिनु, सोलांग, दियोटिब्बा, डिबी बेकरी, पिरामिड। और किन्नौर की अगर बात करें तो सिपकी, सिल्ला और लियो प्राजी। तो सबसे इम्पोर्टेंट जो आती है जो किन्नौर है, इसमें आती है सिल्ला। सिल्ला की क्या है? सात हज़ार पच्चीस मीटर हाइट है। तो ये इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में इस चोटी के बारे में पूछ लिया जाता है। तो नेक्स्ट अब हम बात करते हैं जो हमारा नेक्स्ट आज का लास्ट जो पार्ट बनता है, पार्ट थी वन पॉइंट थ्री तो ये है वर्षा वनस्पति और जीव जंतु एवं वन। तो इसमें अगर हम बात करें तो वर्षा, तो हिमाचल प्रदेश में प्रतिवर्ष औसत वर्षा जो होती है वो 1600 मीटर होती है। और हिमाचल प्रदेश में सबसे कम वर्षा जो है स्पीति में होती है, जो लाहौल स्पीति के अंतर्गत जो है एरिया आता है। और सबसे शुष्क स्थान जो है लाहौल स्पीति है, जो जिले के रूप में अगर हम बात करें। और हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा होती है कांगड़ा जिले के धर्मशाला में। अगर हम बात करें वनस्पति की, तो वनस्पति में हिमाचल प्रदेश में जो है वो फूलों की कुल प्रजातियाँ 6000 के लगभग हैं, इससे कुछ ज़्यादा भी हो सकती हैं। हिमाचल प्रदेश में वनों का विभाजन छः प्रकार से हुआ है। वेरी इंपॉर्टेंट है, जो आने वाले फॉरेस्ट से संबंधित एग्जाम होते हैं उनमें इनसे जो है प्रश्न पूछ लिया जाता है कि वनों का विभाजन कितने प्रकार से किया गया है, तो ये है छः प्रकार से। तो कौन कौन से हैं ये आपने ध्यान में रखने हैं। तो कौन कौन से हैं, तो ये है आर्द्र उष्णकटिबंधीय वन, शुष्क कटिबंधीय वन, पर्वतीय उष्णकटिबंधीय वन, पर्वतीय शीतोष्ण कटिबंधीय वन और जो है अल्पाइन वन और उप अल्पाइन वन। तो ये आपने ध्यान रखने हैं। छः प्रकार के वनों का जो है विभाजन किया गया है, मतलब वनों को जो है वो छः भागों में बांटा गया है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात जीव जंतु। तो हिमाचल प्रदेश में वन्य जीव अभ्यारण्य कितने हैं, तो वन्य जीव विहार बत्तीस है। हिमाचल प्रदेश में का क्षेत्रफल जो कितना आता है, इनके अंतर्गत आता है बारह पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट। और हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी जो जुराना बर्फीला तेंदुआ पशु है, जो राज्य पशु है। और सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है, तो ये है लाहौल स्पीति का किब्बर, जो 1400 वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत फैला हुआ है। और अगर हम बात करें सबसे कम की, तो सबसे कम है सिल्ली। वेरी इंपॉर्टेंट दोनों ही प्रश्न है, ये वन लाइनर की फॉर्म में आपको दिए गए हैं। तो सिल्ली जो है वो दो वर्ग किलोमीटर है और जिला सोलन के अंतर्गत ये पड़ता है, किब्बर लाहौल स्पीति में और ये सोलन में। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश के दो राष्ट्रीय उपवन हैं और तो कौन कौन से हैं, ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क और पिन घाटी नेशनल पार्क, सबसे इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क जो है कुल्लू में पड़ता है और पिन घाटी नेशनल पार्क जो है वो लाहौल स्पीति में पड़ता है। इसे जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है 2014 में और इसका जो क्षेत्रफल है वो है सात सौ चौवन वर्ग kilometre great Himalaya national park का। और अगर हम बात करें पिन घाटी नेशनल पार्क की, तो इसका जो क्षेत्रफल है वो है छः हज़ार छः सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो ये आपने ध्यान में रखने हैं दोनों। क्षेत्रफल से भी जो है अक्सर एग्जाम में प्रश्न पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट करते हैं हम वन से संबंधित बात। तो ये फॉरेस्ट के लिए भी वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश में वनों का क्षेत्रफल कितना है, तो ये आपने ध्यान रखना है कि सैंतीस जीरो तैंतीस अर्थात सैंतीस हज़ार तैंतीस वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत वन क्षेत्र है हिमाचल प्रदेश में।
और ये जो है कुल जो क्षेत्रफल है उसका जो है छियासठ पॉइंट फाइव टू परसेंट है। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक वन कहाँ पाए जाते हैं तो सर्वाधिक वन क्षेत्र जो है, क्षेत्र की अगर हम बात करें तो लाहौल स्पीति में है और सबसे कम जो है हमीरपुर में है। अगर हम बात करें कि वांछित क्षेत्र कहाँ है तो ये है चंबा में और सबसे कम जो है वो लाहौल स्पीति में। अर्थात सबसे ज़्यादा जो वनों, वन जो है आते हैं वो वाला वांछित क्षेत्र है वो है चंबा और सबसे कम है लाहौल स्पीति में, ठीक है। और सब नेक्स्ट अगर हम बात करें कि सर्वाधिक वन क्षेत्र तो कुल क्षेत्रफल का तो ये है सिरमौर में सबसे अधिक वन। और सबसे कम वनों की अगर बात करें कुल क्षेत्रफल में तो सबसे कम आते हैं लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक वन किस चीज़ के हैं तो ये आते हैं चील जो है स्प्रूस और उसके बाद देवदार, तो सबसे ज़्यादा तो चीलें हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश जो है कि अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश की में जो है वन निगम की स्थापना हुई है 25 मार्च 1974 में। कितने में? 25 मार्च 1974। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वनों से संबंधित महत्वपूर्ण एक्ट जो पारित किए गए हैं हिमाचल सरकार के द्वारा, हिमाचल प्रदेश में भूमि संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर सेवेंटी एट में लागू हुआ और हिमाचल प्रदेश में वन अधिनियम जो है उन्नीस सौ बासी में लागू हुआ और हिमाचल प्रदेश में जो है प्रदेश रख रखाव अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में लागू हुआ और हिमाचल प्रदेश में बिरोजा फैक्ट्रियाँ दो हैं, सिरमौर के नाहन में और बिलासपुर में। तो ये जो दो फैक्ट्रियाँ हैं ये जो है बिरोजा की हैं। तो अगर हम बात करें कि अभयारण्य व राष्ट्रीय उद्यान, तो हिमाचल प्रदेश में जो ये है जो राष्ट्रीय उद्यान अभयारण्य, अगर बात करें हिमाचल प्रदेश में उद्यान दो हैं, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क सबसे इम्पोर्टेंट है, ये भी अक्सर एग्जाम में इनसे प्रश्न पूछा जाता है। तो ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क की अगर हम बात करें तो क्षेत्रफल सात हज़ार पैंसठ वर्ग किलोमीटर और अगर हम इसकी बात करें तो ये पार्क बना था कब? एक मार्च उन्नीस सौ चौरासी में और क्षेत्रफल मैंने आपको बताया इसका कि सात हज़ार सात सौ पैंसठ वर्ग किलोमीटर और जिला जो है वो कहाँ स्थित है तो कुल्लू में स्थित है ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क। और 2014 में जो है इसको ये यूनेस्को की सूची में जो है वो शामिल किया गया है, तो विरासत सूची में शामिल किया गया है। और अगर नेक्स्ट हम बात करें पिन घाटी नेशनल पार्क, तो क्षेत्रफल छः सौ जो है वर्ग किलोमीटर। ये बना था 9 जनवरी उन्नीस सौ सतासी में और ये पड़ता है लाहौल स्पीति में। तो अक्सर इसमें एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है ग्रेट हिमालय नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है, तो कुल्लू में। अगर बात करें पीन घाटी नेशनल पार्क तो लाहौल स्पीति में। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट हमारे पास आता है इसके वन्य जीव अभ्यारण्य है तो बत्तीस है और उनमें सबसे अगर बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य किब्बर है चौदह सौ वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत फैला हुआ है और ये जो है वो लाहौल स्पीति में पड़ता है। और अगर हम बात करें सबसे छोटा तो ये है सिल्ली सोलन में और दो किलोमीटर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और प्राकृतिक जो पार्क हैं वो तीन है, तो कौन-कौन से हैं इनको भी हम जो है डिस्कस करते हैं। तो कौन-कौन से हैं, तो ये है कुफरी, मनाली और गोपालपुर में। तो ये कुफरी शिमला में पड़ता है, मनाली जो है शरणस्थली है और जो है गोपालपुर ये है अभ्यारण्य कांगड़ा में और चिड़ियाघर टूटी कंडी शिमला में पड़ता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट कर कर आपने ज़रूर बताना है। पचास मिनट के लगभग ये जो है पहला पार्ट जो पहले डे का जो क्रैश कोर्स है ये बना है। तो दोस्तों अगर आपको ये बोरिंग लगता है जो वीडियो आप देख रहे हैं तो बोरिंग कुछ नहीं है, थोड़ा इंटरेस्ट अपने में जगाओ और वीडियो को देखो, धीरे धीरे इंजॉय करो पढ़ाई को, ज़्यादा स्ट्रेस में नहीं पढ़ना है। और जो है मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि आप अंत तक इस वीडियो में जुड़े हैं तो आप जो है वो किसी न किसी एग्ज़ाम को ज़रूर क्रैक करेंगे। और अगर मैं बात करूं तो जैसे कि हिमाचल प्रदेश पुलिस में अगर पंद्रह क्वेश्चन भी हिमाचल प्रदेश जीके से आते हैं, वैसे तो कभी वो डालते ही नहीं है, लेकिन कभी डालते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है मात्रा में वो डाल देते हैं, जैसे पंद्रह से अठारह क्वेश्चन के बीच, क्योंकि हर पोर्शन जो है सोलह सोलह मार्क्स का बांटा हुआ होता है उन्होंने। तो अगर पंद्रह से अठारह क्वेश्चन उस एग्ज़ाम में आते हैं तो मैं आपको वादा दिलाता हूँ कम से कम आप जो है अठारह में से चौदह पंद्रह क्वेश्चन जो है इस क्रैश कोर्स से कम्प्लीटली जो है सॉल्व करेंगे, वहाँ पर टिक करेंगे। तो दोस्तों अगर एच पी एस एस सी की बात करें तो थर्टी में से आप जो है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन जो है वो है जो एग्ज़ाम में आते हैं एच पी जी के के, इन क्रैश कोर्स को देखने के बाद कम्प्लीटली जो है सॉल्व करेंगे।
दो तीन क्वेश्चन ऐसे हो जाते हैं जो कहीं ऐसा सिलेबस डाल देते हैं या करंट अफेयर से डाल देते हैं, तो उनकी मैं गारंटी नहीं लेता। लेकिन जितना भी HP GK का बनता है, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आए हुए हैं जिसमें जिसमें HP GK क्वेश्चन थे, टोटली जो है मैंने इन जो क्रैश कोर्स में हर पार्ट में जो है इंक्लूड किए हैं कुछ कुछ प्रश्न, और मैं आपको जो है प्रॉपरली बताऊंगा कि कौन प्रश्न जो है ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट जो पार्ट टू डे टू के साथ। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।